इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सभी एम्प्लॉइज पार्टी कर रहे होते हैं। ये पार्टी चीफ एडिटर ने रखी थी, तभी मिस एडिटर सिंगजून को ड्रिंक करने के लिए कहती है। वो कभी ड्रिंक नहीं करता, लेकिन उनके कहने पर वो थोड़ी सी पी लेता है और तभी सिंगजून अपने घर जाने लगता है, लेकिन तभी रास्ते में वो बेहोश होकर गिर जाता है। शिनहुक और किमजिन जल्दी से उसकी मदद के लिए भागते हैं। यहाँ शिनहुक उसे अपने कंधे पर बैठा कर उसके घर तक ले आया था। किम जल्दी से की कार्ड से उसके घर का दरवाजा खोल देती है। शिनहुक सुंगजून को यहाँ लाकर बहुत थक गया था, इसलिए वो किमजिन से पानी लाने को कहता है, लेकिन जब किम उसके फ्रिज से पानी लेने जाती है तो सुंगजून के फ्रिज में सिर्फ पानी ही होता है, उसमें एक भी खाने का सामान नहीं था। अब ये दोनों यहाँ से अपने घर जाने लगते हैं। शिनहुक गलती से सुंगजून का की कार्ड अपने साथ लेकर आ गया था। वो सोच रहा था कि वो इसे सुंगजून को बाद में दे देगा। किम अभी भी यही सोच रही थी कि सुंगजून आखिर अपने फ्रिज में सिर्फ पानी ही क्यों रखता है। शिनहुक अब उसे फिर से परेशान करने लगता है। वो उससे बार बार यह कह रहा था कि बताओ भी अब तुम क्या सोच रही हो। इस बात से किम को गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है, मजाक की भी हद होती है, क्या मैं तुम्हें कोई जोकर दिखती हूँ जो तुम मुझे परेशान करने आ जाते हो। ये बात सुनकर शिनहुक सीरियस हो जाता है। वो उससे कहता है कि तुम इतना क्यों गुस्सा कर रही हो, मैं तो तुम्हें अपनी बहन मानता हूँ, तुम मेरी छोटी बहन जैसी हो। किम कहती है तो ठीक है, तुम ये मस्ती मजाक जाकर अपनी बहन के साथ ही करो। शिनहुक कहता है कि मेरी बहन अब इस दुनिया में नहीं है, जब वो तेरह साल की थी उसकी डेथ हो गई थी। ये सुनकर हारी हैरान रह जाती है। शिनहुक उसे बाय कहकर चला जाता है। किम कहती है कि अरे नहीं, मुझे उससे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। किम सोचती है कि मैं अभी उसे फोन करके माफी मांग लेती हूँ, लेकिन तभी उसे याद आता है कि वो अपना फोन सुंगजून के घर भूल आई थी। फिर किम जल्दी से बड़ी मुश्किल से उसके घर का पासवर्ड खोलकर अपना फोन लेने आ जाती है। यहाँ हारी को होटल के स्वीट्स फ्लोर पर एक शख्स टहलता हुआ दिखाई देता है। हारी उससे कहती है कि अरे सर, आप इस जगह पर नहीं आ सकते, आपको यहाँ से जाना होगा। तभी मैनेजर उसके पास आती है। वो कहती है कि अरे तुम इनसे ऐसे नहीं कह सकती, ये असल में इसी होटल में रहते हैं। इस पर अब ये दोनों उससे माफी मांगने लगती हैं, लेकिन ये शख्स असल में शिनहुक होता है। वो इसी होटल के रूम नंबर 2024 में रहता है। शिनहुक कहता है कि चलो कोई बात नहीं, मैंने तुम्हें माफ किया। यहाँ किम की नज़र सिंगजून के घर में रखी उसी पजल पर पड़ती है जो वो बचपन में सिंगजून के साथ सॉल्व किया करती थी। सिंगजून ने उसे कांच के फ्रेम में लगाकर सजा रखा था। किम जैसे ही पजल को छूने की कोशिश करती है, तभी अचानक से सिंगजून उसके पीछे से आ जाता है। किम से गलती से पजल नीचे गिर जाती है। वो उससे कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। किमजम उसे सारी बात बता देती है कि मैं शिनहुक के साथ यहाँ आई थी, तुम शराब पीकर बेहोश हो गए थे, और फिर वो यहाँ से चली जाती है। यहाँ किमजिन हारी के साथ अपनी माँ के घर डिनर करने आई होती है और तभी वो अपने रूम में उसी पजल के टुकड़े को ढूंढने लगती है जो सुंगजून ने उसे दिया था, और फिर वो उसे मिल ही जाता है।
यहाँ अब ये दोनों घर जा रही होती हैं और तभी एक लड़की जो उसी कंपनी में काम करती है वो किमजिन को किसी काम से अभी ऑफिस जाने के लिए कहती है और फिर उसके कहने पर किमजिन ऑफिस आ जाती है। काम करके किमजिन सुंगजून के ऑफिस में घुस जाती है, लेकिन तभी यहाँ पर सुंगजून आ जाता है। वो जल्दी से अलमारी में छुप जाती है। सिंगजून फोन पर किसी से जरूरी बात कर रहा था। किमजिन उसकी सारी बातें सुन रही थी, लेकिन फिर सिंगजून उसे देख ही लेता है। वो कहता है कि अब तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो कहती है कि सर मैं यहाँ किसी काम से आई थी, तभी मैंने आपके ऑफिस की लाइट जलती हुई देखी, मैं बस उसे ऑफ करने के लिए यहाँ घुस गई। वो कहता है कि इस बात को छोड़ो और ये बताओ कि मैं अभी फोन पर बात कर रहा था, तुमने क्या क्या सुना? वो कहती है कि सर मैंने बस ये सुना कि आप इस कंपनी को बंद होने से बचाना चाहते हो। वो कहता है कि अगर तुम्हें ये बात पता भी चल गई है तो ये बात किसी को मत बताना कि हमारी मैगजीन कंपनी बंद होने की कगार पर है। किम कहती है कि सर मैं किसी को भी नहीं पता चलने दूंगी। अब किम जम यहाँ से जाने लगती है, लेकिन उसके कोट की जेब से वो पजल का टुकड़ा ऑफिस में ही गिर गया था, लेकिन वो इस बात से अनजान थी। यहाँ हारी वर्कआउट करने आई थी और तभी यहाँ पर सिंगजून आ जाता है। ये दोनों साथ में वर्कआउट करने लगते हैं और फिर वो हारी को बाहर घुमाने ले आता है और तभी यहाँ पर सिंगजून के ऑफिस का एक लड़का उन दोनों को साथ देख लेता है। वो सोचता है कि शायद ये लड़की चीफ की गर्लफ्रेंड होगी। यहाँ शिनहुक सुबह को होटल से ऑफिस के लिए जा रहा होता है और तभी वो यहाँ पर हारी को देख लेता है। वो उससे कहता है कि अरे तुम तो वही हो जो कल मुझे होटल से बाहर निकाल रही थी। हारी कहती है कि सर मुझे फिर से माफ कर दीजिए। शिनहुक कहता है कि चलो कोई बात नहीं है, बाद में मिलते हैं। फिर वो उसे बाय कहकर जाने लगता है। हारी सोचती है क्या ये शख्स सच में बहुत अमीर है जो इतने महंगे होटल में एक साल से रह रहा है, लेकिन ये मुझे शक्ल से तो अमीर नहीं लग रहा है। यहाँ अगले दिन जब किमजम ऑफिस आती है तो उसे अचानक से एहसास होता है कि उसने पजल के टुकड़े को कहीं गिरा दिया है। उसे याद आता है कि कल रात ही उससे वो ऑफिस में गिर गया होगा। फिर वो नौकरानी से पजल के बारे में पूछने लगती है, लेकिन नौकरानी मना कर देती है कि उसने पजल का टुकड़ा नहीं देखा। फिर किम ऑफिस के फ्लोर पर उसे ढूंढने लगती है, तभी वो पजल उसे सुंगजून के ऑफिस में पड़ा हुआ मिल जाता है, लेकिन तभी वो टुकड़ा सिंगजून के जूते पर चिपक गया था। किमजम जल्दी से किसी बहाने से उसके ऑफिस जाती है और उसके जूते से पजल को हटाने की कोशिश करती है, लेकिन वो नाकाम हो जाती है। फिर कुछ देर बाद सिंगजून ऑफिस से बाहर आ जाता है और तभी उसके जूते से पजल का टुकड़ा हट जाता है। दूर खड़ी किमजम ये देखकर डर जाती है। उसे डर था कि कहीं सिंगजून पजल को देख ना ले, लेकिन तभी यहाँ शिनहुक आ जाता है। वो पजल के टुकड़े को अपने पैर के नीचे छुपा लेता है। किमजिन ये देखकर हैरान थी। वो सोच रही थी कि आखिर ये ऐसा क्यों कर रहा है, इसे इसके बारे में कैसे पता चला। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि किमजम और शिनहुक बाहर बैठे खाना खा रहे होते हैं। तभी शिनहुक पजल का टुकड़ा उसे दे देता है। किमजन कहती है कि तुम्हें इसके बारे में कैसे पता चला? वो कहता है कि जब तुम नौकरानी से बात कर रही थी तब मैंने सुन लिया था और मुझे ये भी पता है कि तुम उसे चीफ से छुपा रही थी क्योंकि वो तुम्हारा बचपन का प्यार है। किमजन उसके मुंह से ये सुनकर हैरान थी। वो कहती है कि आखिर ये सब तुम्हें कैसे पता चला?
वो कहता है कि जब तुम नशे में चीफ से बातें कर रही थी तब तुमने सब कुछ कहा था कि मैं तुम्हारे बचपन का प्यार हूँ, मैं किमजम हूँ, लेकिन उससे पहले ही चीफ ने फोन रख दिया था। और ये बताओ कि अब तुम उससे सच क्यों छुपा रही हो। अब हारी उसे सब कुछ बता देती है कि वो ऐसा क्यों कर रही है, क्योंकि वो इतनी खूबसूरत नहीं है जितना उसे होना चाहिए था। वो उसे ये भी बताती है कि सुंगजून असल में किमजिन किसी और को समझता है। शिनहुक उससे कहता है कि लेकिन तुम तो खूबसूरत हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे सब सच बता देना चाहिए। किम कहती है कि तुम किसी को भी इस बात के बारे में मत बताना। यहाँ किसी शॉप पर शिनहुक और हारी फिर से एक दूसरे से टकरा जाते हैं और फिर ये दोनों एक साथ बैठकर रामन खाने लगते हैं और इस दौरान इन दोनों में काफी बातें भी होने लगती हैं। हारी उसे ये भी बताती है कि उसकी एक दोस्त है जिसे वो अपनी बहन की तरह मानती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सभी एम्प्लॉइज साथ में बैठकर रेस्टोरेंट में डिनर कर रहे होते हैं। किमजम और शिनहुक भी यहीं पर होते हैं। तभी वही लड़का जिसने सिंगजून को हारी के साथ देखा था वो सबसे कहता है कि मैंने चीफ के साथ एक लड़की को देखा था, वो जरूर उनकी गर्लफ्रेंड होगी और वो लड़की बहुत खूबसूरत थी। किमजिन ये सुनकर उदास हो जाती है। वो सोच रही थी कि उसने अपनी गर्लफ्रेंड भी बना ली। शिनहुक सबसे कहता है कि अरे अगर कोई लड़की उनके साथ भी थी तो जरूरी नहीं कि वो उसकी गर्लफ्रेंड ही होगी। यहाँ हम उसी लड़की को देखते हैं जिसने कल रात किमजिन को अपने काम से ऑफिस भेजा था। हंसुल किसी से फोन पर ये कह रही होती है कि आज वो अपना सारा काम किमजिन से करवा लेगी और खुद बाहर पार्टी में चली जाएगी। तभी उसकी ये बात दूर खड़ा सिंगजून सुन लेता है। अब वो ये सोच रहा था कि ऑफिस के सभी लोग अपना काम किमजिन पर ही क्यों डाल देते हैं। उसे शायद अब हारी पर थोड़ा तरस आने लगा था। सभी एम्प्लॉइज के जाने के बाद किमजम ऑफिस में बिखरी कॉफी को साफ कर रही थी। तभी सिंगजून उसके पास आकर उससे कहता है कि तुम ये फालतू के काम क्यों करती रहती हो, क्या तुम यहाँ की सफाई वाली हो और अब इस काम को छोड़ो और अपने हाथ धोकर घर चली जाओ। यहाँ शिनहुक को हारी ने मिलने के लिए बुलाया था क्योंकि वो उससे एक फेवर चाहती थी। उसने शिनहुक को सुंगजून से मिलवाने के लिए बुलाया था क्योंकि वो शिनहुक को उसे अपना नकली फियोन्से बताने वाली थी। शिनहुक ये नाटक करने के लिए राजी हो गया था, लेकिन हारी ने उसे इसकी वजह नहीं बताई थी कि वो ये नाटक क्यों कर रही है। यहाँ सुंगजून अब ऑफिस से निकलकर हारी से ही मिलने जा रहा था, लेकिन तभी रास्ते में बारिश पड़ने लगती है। बारिश को देखकर उसकी हालत खराब हो जाती है। वो कार से बाहर निकलकर रोड पर आ जाता है। बारिश को देखकर उसके होश खराब होने लगते हैं क्योंकि बारिश से उसकी बुरी यादें जुड़ी होती हैं। वो बचपन में भी बारिश से डर जाता था। यहाँ किमजिन बस से घर जा रही थी और तभी वो रास्ते में सुंगजून को देख लेती है। वो जल्दी से भागकर उसके पास आती है और उसकी मदद करने की कोशिश करती है। और यहीं पर दोस्तों ये एपिसोड खत्म हो जाता है।